Hello everyone, welcome back to this channel. आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ समर वेकेशन की कुछ वर्कशीट शेयर करने जा रही हूँ। इससे पहले भी मैंने आपके साथ समर वेकेशन पार्ट 1 और पार्ट 2 शेयर किया है। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। आज की इस वर्कशीट्स में मैं आपके साथ समर वेकेशन पार्ट 3 की वर्कशीट शेयर करने जा रही हूँ। इन वर्कशीट्स में मैंने Hindi, English, EVS और कुछ Mental Math से रिलेटेड क्वेश्चंस को शेयर किया है। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर ज़रूर करें। Here is the first English worksheet. Here is the first question. Write the letters in the box that matches the letter shapes of the word. यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए गए हैं और यहाँ पे कुछ शेप्स बनाए गए हैं। कौन से शेप्स के साथ कौन सा वर्ड फिट होगा ये बच्चों को दिए गए वर्ड्स में से फाइंड करना है और जगह पे लिखना है। इस तरह से जैसे यहाँ पे आएगा bag, jump, here, away, help, tap, tag, rat. इस तरह की वर्कशीट बच्चों को स्कूल में कराए जाते हैं। तो इस तरह से आप बच्चों को इजीली वर्कशीट बना के दे सकते हैं और उनकी इजीली प्रैक्टिस करवा सकते हैं। Here is the next question, unscramble the spelling words. यहाँ पे कुछ स्पेलिंग्स दिए गए हैं जो कि गलत वे में दिए गए हैं, बच्चों को इसे सही करके लिखना है। जैसे यहाँ पे देखिए E S E, K O S O B, Y M, K T H I N, ये जितने भी स्पेलिंग्स दिए गए हैं ये स्क्रम्बल करके दिए गए हैं। इन सारे जो स्पेलिंग्स हैं इन्हें बच्चों को अनस्क्रम्बल करना है और एक करेक्ट वर्ड को लिखना है। जैसे ई एस ई को बच्चे ने सही करके लिखा है एस डबल ई सी, उसी तरह से के ओ एस ओ बी तो ये बनता है books. My, think, walk, how, down, can. तो इस तरह की वर्कशीट आप बच्चों को ज़रूर दें। ये जो वर्कशीट है ये बच्चों के माइंड को यानी थिंकिंग पावर को इंप्रूव करने के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। ये हमें काफ़ी ईजी लगता है, लेकिन जब बच्चे इसे करते हैं तो काफ़ी टाइम टेकिंग है और बच्चों की जो थिंकिंग पावर है उसे भी काफ़ी इंप्रूव करता है। तो इस तरह से वर्कशीट आप बना के उन्हें प्रैक्टिस करवा सकते हैं। Here is the next question, use a word from the box to complete each sentence. आप यहाँ पे देख सकते हैं एक बॉक्स है जिसमें कई सारे वर्ड्स दिए गए हैं और यहाँ पे कुछ सेंटेंसेस लिखे गए हैं जिसमें बच्चों को फिलिंग द ब्लैंक्स वे में जो भी वर्ड्स करेक्ट वर्ड इन दिए गए बॉक्स में से बच्चों को चूज करके फिल करना है। जैसे यहाँ पे है we can go dash the park, तो यहाँ पे क्या आएगा, we can go to the park. उसी तरह से the cat is big dash brown, so the cat is big and brown. तो यहाँ पे जितने भी सेंटेंसेस हैं और ये जितने भी वर्ड्स हैं ये मैंने बच्चों को साइट वर्ड्स की प्रैक्टिस के लिए दिया है। अगर आप बच्चों को साइट वर्ड्स पढ़ा रहे हैं या फिर उन्हें ऑलरेडी पढ़ा चुके हैं तो कुछ इस तरह की बेसिक वर्कशीट बना के दे सकते हैं जिसमें बच्चों को कई सारे साइट वर्ड्स दे सकते हैं और कुछ सेंटेंसेस दे सकते हैं जिसमें बच्चे खुद रीड करेंगे और करेक्ट साइट वर्ड कौन से सेंटेंस के साथ कौन सा साइट वर्ड करेक्टली फिट होगा वो बच्चों को इस तरह से फिलिंग द ब्लैंक्स में आप दे सकते हैं और ईजिली उन्हें साइट वर्ड्स की प्रैक्टिस करवा सकते हैं। Here is the next question, write the opposite words of each. यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, इन सारे वर्ड्स के बच्चों को दिए गए जगह पे ऑपोजिट वर्ड्स लिखने हैं। इस तरह की वर्कशीट आप बच्चों को जरूर दें। बच्चे जब किंडरगार्टन में होते हैं तभी उन्हें ऑपोजिट वर्ड को इंट्रोड्यूस कर दिया जाता है, लेकिन जब बच्चे 6 से 7 साल की एज ग्रुप के होते हैं या grade 1 में आते हैं तो बच्चों को उससे लिखने के लिए दिया जाता है। जैसे यहाँ पे ओल्ड, ओल्ड का ऑपोजिट हो गया न्यू। उसी तरह से ये है हैवी, हैवी का ऑपोजिट क्या हो गया है लाइट, वाइड का ऑपोजिट हो गया नैरो, क्लीन का ऑपोजिट हो गया डर्टी, रॉन्ग का करेक्ट, लाइट का हो गया डार्क, स्लो का ऑपोजिट हो गया फास्ट, पुअर का ऑपोजिट है रिच, फुल का ऑपोजिट है एम्प्टी, अगली का ऑपोजिट है ब्यूटीफुल। तो इस तरह की वर्कशीट अगर आप बच्चों को बना के देंगे तो बच्चे ऑपोजिट वर्ड्स को भी लर्न करते हैं और साथ ही उनकी स्पेलिंग्स को भी रिकॉग्नाइज करते हैं। अगर आप बच्चों को ऑपोजिट वर्ड अभी इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो आप यही सेम चीज़ को मैचिंग वे में दे सकते हैं, मैचिंग वर्कशीट में, जिससे बच्चे ऑपोजिट वर्ड्स को भी लर्न करते हैं और साथ ही उनकी स्पेलिंग्स को भी आप इजिली लर्न करवा सकते हैं। ये है Hindi की वर्कशीट। इसमें पहला क्वेश्चन है, वर्णों को जोड़कर शब्द पूरा करें। यहाँ पे कुछ वर्ण या अक्षर दिए गए हैं जिनको बच्चों को जोड़ते हुए उनके शब्दों को लिखना है। जैसे ये है म ट र, तो म ट र मटर हो गया, ये तीनों को मिला के बनता है मटर। उसी तरह से अ ज ग र अजगर, उसी तरह से भ ज न भजन, द स दस, अ च क न अचकन, ग ग न गगन, प न घ ट पनघट। इस तरह की वर्कशीट आप बच्चों को ज़रूर दें। बच्चों को अगर आप अभी इंट्रोड्यूस कर रहे हैं अ की मात्रा वाले शब्द, जिसमें आप बच्चों को इस तरह से वर्कशीट बना के दे सकते हैं, जिसमें आप बच्चों को दो अक्षर, तीन अक्षर या चार अक्षर वाले शब्दों को जोड़ के लिखने के लिए दे सकते हैं और ईजिली बच्चों को उसकी प्रैक्टिस करवा सकते हैं। यह है नेक्स्ट क्वेश्चन, चित्र पहचान कर उनके नाम लिखो। यहाँ पे कुछ चित्र बना दिए गए हैं, बच्चों को इन चित्रों को पहचानना है और उनके जो नाम है वो दिए गए जगह पे लिखना है। जैसे ये क्या है, ये है गाजर, तो बच्चे को लिखना है गाजर। ये है तबला, तो तबला या माला है, और ये है अनार। तो इस तरह से बच्चों को आप इजीली दे सकते हैं। अगर आप बच्चों को मात्रा पढ़ा रहे हैं तो उससे रिलेटेड आप चित्र बनाएं और उससे रिलेटेड आप उनको लिखने के लिए दें। अगर आप उन्हें कोई जो भी मात्रा पढ़ाएं, चाहे वो आ की मात्रा, ई की मात्रा, अ की मात्रा, कोई भी मात्रा हो, तो उससे रिलेटेड कोई पिक्चर आप बना के दे दें और उनके शब्दों को लिखने के लिए दे दें। इससे बच्चों की जो शब्द है, क्या किस चीज़ का कौन सा शब्द होता है, उसे कैसे लिखा जाता है, इसकी प्रैक्टिस बनी रहती है। यह है नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए प्रत्येक अक्षर के दो दो शब्द लिखें। यहाँ पे कुछ अक्षर दिए गए हैं जैसे न, म, क, ल, ट, स। तो ये जितने भी अक्षर हैं उनके बच्चे को दो दो शब्द बनाने, उस अक्षर से दो दो शब्द बनाने। जैसे न से हो गया नल, नौ, म से हो गया माला, मार, क से हो गया काला, कान, ल से हो गया लाल, लड़का, ट से हो गया टब, टमाटर, स से हो गया सात, साल। तो इस तरह से आप बच्चों को वर्कशीट बना के ज़रूर दें Hindi में। जैसे हम English में वोकैबुलरी ठीक करने के लिए बच्चों को हर एक अल्फ़ाबेट से कुछ वर्ड्स बनाने के लिए देते हैं, सेम उसी तरह से आप Hindi में भी कुछ अक्षर दे सकते हैं, चाहे वो स्वर से हो या व्यंजन से, और उससे बच्चों को दो या तीन शब्दों को बनाने के लिए दे सकते हैं, जिससे कि बच्चों को Hindi में किस तरह से कोई शब्द को लिखा जाता है और उससे कैसे बोला जाता है, इसकी प्रैक्टिस बनी रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए व्यंजनों में मात्रा लगाएं और लिखें। आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ व्यंजन दिए गए हैं जो अक्षर हैं और यहाँ पे कुछ मात्राएं दी गई हैं। बच्चों को हर एक अक्षर के साथ दिए गए मात्राओं को लगाना है और उन्हें बोल बोल के लिखना है। जैसे ये है क और ये है आ की मात्रा, तो क और आ की मात्रा बनता है का। उसी तरह से ख के साथ आ की मात्रा लगाएंगे तो बनता है खा, ग के साथ आ की मात्रा लगाएंगे तो गा, उसी तरह से घा, चा, छा।
अब ये क्या है, ये कौन सी मात्रा है, ये है छोटी ई की मात्रा। तो इसे बच्चे क के साथ लगाएंगे छोटी ई की मात्रा तो बनता है की। इसी तरह से खी, गी, घी, ची, छी। तो इस तरह से अगर आप बच्चों को देंगे मात्रा, अगर आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो आप इस तरह की वर्कशीट बना के दे सकते हैं और इजीली बच्चों को उन्हें लिखना और उनका सही उच्चारण करना सिखा सकते हैं। जैसे अगर क के साथ छोटी ई की मात्रा लगाएंगे तो बनता है की, वहीं अगर क के साथ बड़ी ई की मात्रा लगाएंगे तो बच्चे को बोलना है की। तो इस तरह से आप बच्चों को देंगे तो बच्चे सही उच्चारण करना और कौन सी मात्रा के साथ हम किस तरह से मात्रा लगाते हैं और उसका उच्चारण कैसे किया जाता है ये बच्चे आसानी से सीख सकते हैं। तो इस तरह से आप बच्चों को प्रैक्टिस के लिए वर्कशीट बना के, बारह खाड़ी की वर्कशीट बना के इजीली उन्हें प्रैक्टिस करवा सकते हैं। This is the next math worksheet and here is the first question, write the ordinal number name of each. यहाँ पे कुछ ऑर्डिनल नंबर्स दे दिए गए हैं जैसे eighteenth, twentieth, forty seventh, sixth, second, fiftieth. तो इस तरह इन सारे ऑर्डिनल नंबर्स के नंबर नेम्स को बच्चे को दिए गए जगह पे लिखना है। जैसे यहाँ पे बच्चे ने लिखा है एटीन्थ, तो एटीन्थ की बच्चे को स्पेलिंग लिखनी है। उसी तरह से ये है ट्वेंटीथ, उसी तरह से फोर्टी सेवेंथ। तो इस तरह की वर्कशीट आप बच्चों को बना के दे सकते हैं अगर बच्चों को आप ऑर्डिनल नंबर्स की प्रैक्टिस करवाना चाहते हैं। अगर आपके बच्चे अभी ऑर्डिनल नंबर सीख रहे हैं तो आप इसे वन से टेन तक के ऑर्डिनल नंबर्स की प्रैक्टिस इस तरह से करवा सकते हैं। अगर आपने बच्चे को ऑलरेडी वन से टेन तक की प्रैक्टिस करवा दी है तो आप उसे हायर लेवल तक के नंबर्स भी इस तरह से दे सकते हैं, क्योंकि इनकी स्पेलिंग्स में थोड़े से डिफरेंस होते हैं। जो ऑर्डिनल नंबर वन टू टेन सीखते हैं बच्चे उससे थोड़ा डिफरेंट होता है। तो इस तरह से बच्चों को अगर आप देंगे तो उससे बच्चे स्पेलिंग्स भी लर्न करते हैं और साथ ही उनकी प्रैक्टिस भी बनी रहती है। Here is the next question, colour the even number red and the odd number blue. यहाँ पे मैंने एक पिक्चर ड्रॉ कर दी है जिसमें कई सारे नंबर्स मैंने दिए हैं। बच्चों को जितने भी इवन नंबर्स हैं उसे बच्चे को फाइंड करना है, उसे रेड से कलर करना है और उसी तरह से जो भी ऑड नंबर्स है उसे ब्लू से कलर करना है। एक बार बच्चे इसे सॉल्व कर दें तो बच्चे को यहाँ पे लिख दिया गया है कुछ क्वेश्चन जैसे how many evens are there, तो यहाँ पे जितने भी इवन नंबर हैं बच्चे को उसे काउंट करने हैं और उसका नंबर लिखना है, जैसे there are seven even numbers. उसी तरह से यहाँ पे लिखा है how many odds are there, तो इस शिप में कितने सारे ऑड्स नंबर हैं तो बच्चे को उसे काउंट करके लिखना है। इस तरह की वर्कशीट अगर आपने बच्चे को ऑड एंड इवन नंबर्स पढ़ा दिए हैं तो आप इस तरह की बेसिक वर्कशीट दे सकते हैं जिसमें बच्चों को आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा इवन नंबर है और कौन सा ऑड नंबर। अगर आपने बच्चों को अभी तक इवन नंबर और ऑड नंबर नहीं पढ़ाया है तो इससे रिलेटेड भी मैंने एक डिटेल में वीडियो बना रखा है ऑलरेडी, उससे आप चेकआउट कर सकते हैं और इजीली बच्चों को इवन और ऑड नंबर का कॉन्सेप्ट सिखा सकते हैं। Here is the next question, use the sign greater than, less than और इक्वल टू। यहाँ पे एक ग्रेटर देन, लेस देन और इक्वल टू का कॉन्सेप्ट मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया है। जैसे यहाँ पे नंबर है टेन और यहाँ है नंबर थर्टीन, तो टेन नंबर थर्टीन से क्या है, छोटा है, तो यहाँ पे कौन सा साइन यूज होगा, लेस देन, यानी टेन इज लेस देन थर्टीन। उसी तरह से अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने इक्वेशन को भी इंक्लूड किया है। इस तरह का इक्वेशन करके भी आप बच्चों को ग्रेटर देन लेस देन का कॉन्सेप्ट दे सकते हैं। ये बच्चों के लिए थोड़ा चैलेंजिंग होता है। जैसे यहाँ पे है ट्वेल्व प्लस टू और यहाँ पे है थर्टीन, तो पहले बच्चों को ये मेंटल कैलकुलेशन करना है। ट्वेल्व प्लस टू कितना होता है, फोर्टीन, और थर्टीन यहाँ पे है तो फोर्टीन इज ग्रेटर देन थर्टीन, तो यानी कि ट्वेल्व प्लस टू जो इक्वेशन है वो बड़ा है थर्टीन से, तो बच्चों को यहाँ पे ग्रेटर देन का साइन यूज करना है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने सब्ट्रैक्शन को भी यूज किया है। जैसे यहाँ लिखा है सिक्सटीन माइनस थ्री, तो सिक्सटीन माइनस थ्री कितना होता है, बच्चे को ये मेंटल कैलकुलेशन करना है, तो ये हो गया थर्टीन और यहाँ है ट्वेल्व, तो थर्टीन इज ग्रेटर देन ट्वेल्व, तो यहाँ पे ग्रेटर देन का साइन आएगा। इसी तरह से अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी मैंने एक और कॉन्सेप्ट दिया है जिसमें मैंने दोनों तरफ ही इक्वेशन दिया है।
तो यहाँ पे इक्वेशन है 18 माइनस थ्री और यहाँ पे इक्वेशन है 19 माइनस फाइव। तो 18 माइनस थ्री का इक्वेशन का जो आंसर है वो है 15 और 19 माइनस फाइव का आंसर है 14। तो यहाँ पे कौन सा इक्वेशन बड़ा है? 15। तो यहाँ पे बच्चे को 18 minus three is greater than 19 minus five, तो यहाँ पे ग्रेटर देन का साइन देना है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 13 और यहाँ पे 19 माइनस सिक्स, तो यहाँ पे 13 है और 19 माइनस सिक्स कितना होता है? 13। तो अगेन 13 is equal to 13। इस तरह की वर्कशीट आप बच्चों को इजीली बना के दे सकते हैं, जिससे बच्चे कॉन्सेप्ट भी सीखते हैं ग्रेटर देन, लेस देन और इक्वल टू का। साथ ही बच्चे इसे मेंटल कैलकुलेशन जिसमें एडिशन सब्ट्रैक्शन को इंक्लूड करेंगे आप बच्चों को, तो बच्चों का जो एडिशन और सब्ट्रैक्शन का जो कॉन्सेप्ट है वो भी काफी हद तक क्लियर होता है और इसकी प्रैक्टिस बनी रहती है। Here is the next question, complete the following by writing the shapes names in correct box. यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक वर्ड बॉक्स दिए हैं जिसमें कई सारे शेप्स के नेम्स को इंक्लूड किया है। यहाँ पे नीचे लिखा है फ्लैट शेप्स और यहाँ पे लिखा है सॉलिड शेप्स। फ्लैट शेप्स हो गए टू डी शेप्स और सॉलिड शेप्स हो गए थ्री डी शेप्स। तो बच्चों को जितने भी फ्लैट शेप्स हैं इस वर्ड बॉक्स में से वो फाइंड करते हुए दिए गए जगह पे लिखना है और उसी तरह से जितने भी सॉलिड शेप्स हैं जैसे जो थ्री डी शेप्स हो गए वो सारे शेप्स को बच्चे को सॉलिड शेप्स के नीचे लिखना है। इस तरह की वर्कशीट से बच्चों को अगर आप इंट्रोड्यूस कर रहे हैं थ्री डी शेप्स और टू डी शेप्स, तो आप बच्चों को इस तरह से बेसिक वर्कशीट बना के दे सकते हैं जिसमें बच्चों को आप समझा सकते हैं कि जो भी फ्लैट शेप्स होते हैं वो टू डी शेप्स होते हैं और उसी तरह से जो भी सॉलिड शेप्स के अंदर आते हैं वो सारे थ्री डी शेप्स होते हैं। इससे बच्चे इजिली फ्लैट शेप और सॉलिड शेप यानी टू डी और थ्री डी में डिफ्रेंशिएशन समझ जाते हैं। साथ ही इस तरह की वर्कशीट से बच्चे इजिली उनकी स्पेलिंग्स को भी लर्न करते हैं। तो इस तरह से आप बच्चों को इजिली उनकी प्रैक्टिस करवा सकते हैं। Here is the next EVS worksheet and here is the first question, write the names of animal and their homes. यहाँ पे मैंने बच्चों को एनिमल्स एंड their home से रिलेटेड एक basic filling the blanks way में वर्कशीट दिया है जिसमें मैंने कई सारे एनिमल्स के नेम दिए हैं और उससे रिलेटेड उनके होम्स, बट उसे फिलिंग द ब्लैंक्स वे में दिया है। जैसे यहाँ पे लिखा है एंट और उस एंट का होम बच्चे को यहाँ पे लिखना है, तो जैसे ant lives in ant hill, तो बच्चे को यहाँ पे एंट हिल लिखना है। उसी तरह से यहाँ पे स्पेस दिया है। अब यहाँ पे लिखा है वेब, तो वेब कौन सा एनिमल है जो वेब में रहता है? सो इट इज स्पाइडर। उसी तरह से rabbit, so rabbit lives in burrow, तो बच्चे को बुरो लिखना है। उसी तरह से lion, lion lives in den. Duck, where does the duck lives? Water. यहाँ पे स्पेस दिया है, यहाँ पे लिखा है forest, so who lives in the forest, तो बच्चे कोई भी वाइल्ड एनिमल का नाम लिख सकते हैं, जैसे डियर लिव्स इन फॉरेस्ट। उसी तरह से डैश नेस्ट, तो कौन सा एनिमल नेस्ट में रहता है? So bird lives in nest. उसी तरह से camel, where does the camel live? Desert. तो इस तरह से की बेसिक वर्कशीट आप बच्चों को बना के दे सकते हैं जिसमें बच्चों को आप एनिमल्स और उनके होम्स की प्रैक्टिस करवा सकते हैं, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट बच्चों को ऑलरेडी किंडरगार्टन में इंट्रोड्यूस किया जाता है। इस तरह की वर्कशीट बना के देंगे तो बच्चों की रिकग्निशन भी होती है, साथ ही बच्चे उनकी स्पेलिंग्स को भी इजिली लर्न करते हैं। Here is the next question, write 5 names of each. Here is domestic animal and here is wild animal. बच्चों को 5 डोमेस्टिक एनिमल्स के यहाँ पे नेम लिखने हैं और उसी तरह से 5 वाइल्ड एनिमल्स के नेम लिखने हैं। जैसे डोमेस्टिक एनिमल्स में हो गए cat, dog, parrot, sheep, horse. उसी तरह से वाइल्ड एनिमल्स हो गए lion, tiger, deer, bear, चीता। तो इस तरह का बेसिक कॉन्सेप्ट आप बच्चों को प्रैक्टिस के लिए जरूर दें। डोमेस्टिक एनिमल और वाइल्ड एनिमल कौन-कौन से होते हैं ये बच्चों को ऑलरेडी पता होता है, लेकिन इस तरह का कॉन्सेप्ट अगर आप बच्चों को प्रैक्टिस के लिए देंगे तो बच्चे उसकी स्पेलिंग्स को ईजिली लर्न करते हैं और उनकी एक रिकग्निशन और साथ ही प्रैक्टिस भी बनी रहती है। Here is the next worksheet. Read the names of each food in the box, write the words in correct box it belongs. यहाँ पे कई सारे फूड्स के नेम दिए गए हैं, साथ ही यहाँ पे कई सारी कैटेगरी दी गई हैं जैसे fruits, vegetable, drink, meat, sweet, dairy. तो ये जितनी भी कैटेगरी है बच्चे को ये आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा फूड कौन सी कैटेगरी में आएगा और बच्चे को वो फूड का नाम दिए गए कैटेगरी में लिखना है। जैसे ये है कोकोनट, तो कोकोनट क्या है, it's a fruit, so it comes in fruit category. उसी तरह से beans, what is beans, beans comes in vegetable category, तो बच्चे को वेजिटेबल कैटेगरी में बीन्स लिखना है। सेम वे चिकन क्या है, चिकन इज अ मीट, तो बच्चे को मीट की कैटेगरी में चिकन लिखना है। उसी तरह से चीज़ है, तो चीज़ क्या है, डेयरी प्रोडक्ट है, तो बच्चे को डेयरी प्रोडक्ट वाले कैटेगरी में लिखना है। उसी तरह से again milk dairy product, onion क्या है, vegetable, lemon again vegetable, fish is a meat, उसी तरह से ग्रेप्स इज अ फ्रूट। तो इसी तरह से जितने भी फूड्स हैं बच्चे को ये आइडेंटिफाई करना है कि कौन सी कैटेगरी में वो फूड जाएंगे, उसे दिए गए जगह पे लिखना है और वर्कशीट को कंप्लीट करना है। इस तरह की वर्कशीट आप बच्चों को ज़रूर दें। बच्चों को स्कूल में इस तरह की वर्कशीट दी जाती है जिससे कि बच्चे ये समझ पाएँ कि अलग-अलग फूड अलग-अलग कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और उससे समझाने में बच्चों को इस तरह की वर्कशीट काफ़ी हेल्पफुल है। तो इस तरह की वर्कशीट से आप ईजिली बच्चों को इफ अलग-अलग कैटेगरी के फूड से प्रैक्टिस करवा सकते हैं। Here is the next question, which body parts are used for the following. यहाँ पे मैंने कई सारे बॉडी पार्ट्स के नेम दिए हैं और यहाँ पे कई सारे सेंटेंसेस दिए गए हैं। बच्चे को हर एक सेंटेंस को पढ़ना है और वो सेंटेंस किस बॉडी पार्ट से रिलेट कर रहा है बच्चे को समझते हुए दिए गए जगह पे लिखना है। जैसे यहाँ पे लिखा है I can help to walk, kick and run. So which body part helps to walk, kick and run? So legs. तो बच्चे को यहाँ पे लेग्स लिखना है। Same way I help to see things around, कौन सा ऐसा बॉडी पार्ट है जो हमें देखने में हेल्प करता है यहाँ वहाँ, तो it is eyes. Same way I help to chew food, which body part helps to chew food? Teeth. I can help to touch and feel, skin. उसी तरह से I help to write, hold and catch, which body part helps to write, hold and catch? So hands. इसी तरह से कई सारे ऐसे बॉडी पार्ट्स हैं जो हमें कई वे में हेल्प करते हैं। इस तरह की वर्कशीट आप बच्चों को ज़रूर दें। ये बहुत ही बेसिक वर्कशीट है जिससे बच्चों को आप आसानी से बॉडी पार्ट्स के नेम्स लर्न करवा सकते हैं, साथ ही उनको समझा सकते हैं कि कौन सा बॉडी पार्ट का क्या फंक्शन है और वो हमें किस तरह से हेल्प करते हैं। Here is the next mental math worksheet. यहाँ पे पहला क्वेश्चन है the difference between 25 and 18 is how much. तो यहाँ पे देखिए बच्चों को बोला गया है the difference between 25 and 18। जब भी बच्चों को डिफरेंस बताने के लिए बोला जाए तो बच्चों को आप जरूर बताएं कि डिफरेंस का मतलब होता है माइनस, यानी यहाँ पे 25 माइनस 18 कितना होता है बच्चे को वो बताना है। सो 25 माइनस 18 हो गया 7, तो answer is 7। Next, what is the half of 30? So answer is 15। Next question, what is the double of 30? अब यहाँ पे डबल, यहाँ पे हाफ पूछा गया था, यहाँ पे डबल पूछा है, तो डबल ऑफ 30 कितना हो गया 60। दैट मीन्स 30 प्लस 30 कितना हो गया 60।
उसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है, which number is a multiply of 2। यहाँ पे मैंने कई सारे नंबर्स दिए हैं, बच्चों को ये आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा नंबर इनमें से 2 से मल्टीप्लाई हो सकता है, यानी 2 के टेबल में आप बोल सकते हैं। तो जैसे 2 के टेबल में हमें 4 मिलता है तो this can be multiply by 2, तो इसे बच्चे को सर्कल करना है। उसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है, write the next 2 number for the following. यहाँ पे मैंने कुछ बेसिक पैटर्न दिया है या नंबर कह सकते हैं, जैसे 4, 8, 12, 16। तो बच्चे को बाकी के दो पैटर्न यानी दो नेक्स्ट नंबर फाइंड करना है। तो 4, 8, 12, 16, ये 4 की स्किप काउंटिंग है, तो 4 की स्किप काउंटिंग से बच्चे को नेक्स्ट 2 नंबर फाइंड करना है, जैसे 20 या 24। ये 4 का टेबल भी कह सकते हैं या 4 की स्किप काउंटिंग भी कह सकते हैं। इस तरह से बच्चे को आप समझा सकते हैं। Next question, what is the value of the digit 2 in these numbers. यहाँ पे मैंने कई सारे नंबर्स दिए हैं, जैसे 270, 482, 926, 2000। तो इन सारे नंबर्स में बच्चे को ये बोला गया है कि जो डिजिट 2 है यानी 2 नंबर का जो डिजिट है उसका वैल्यू क्या है वो बच्चे को दिए गए जगह पे लिखना है। जैसे 217 में जो 2 का जो डिजिट है इसका कौन सा वैल्यू है, ये कौन से वैल्यू पे है, तो 217 में 2 जो है वो 100 प्लेस पे है, तो इसका जो वैल्यू हो गया वो हो गया 200। तो बच्चे को यहाँ पे 200 लिखना है। सेम वे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 482 है, तो इसमें 2 का जो वैल्यू है वो है वन, वंस प्लेस पे, तो 2 आएगा। उसी तरह से 926 में जो 2 है वो टेंस प्लेस पे है, तो इसका वैल्यू हो जाएगा 20। सेम वे यहाँ पे 2000 है और जो 2 है वो 1000 प्लेस पे है, तो इसका वैल्यू हो जाएगा 2000। तो इस तरह से आप बेसिक वर्कशीट दे सकते हैं जिसमें बच्चों को आप वैल्यू का समझा सकते हैं कि वैल्यू क्या होता है, उसे कैसे लिखा जाता है। Next, what is 60 more than 52। यहाँ पे 60 मोर देन 52 पूछा गया है, तो 52 में कितना ऐड करेंगे कि हमें 60 मिलेगा, सो 8। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है 7 plus 7 plus 7 plus 7 plus 7 equals dash multiply dash equal dash. यहाँ पे बच्चे को रिपीटेड एडिशन दिया गया है जिसे बच्चे को मल्टीप्लीकेशन वाले इक्वेशन में लिखना है। मल्टीप्लीकेशन की एक बेसिक फॉर्मूला होता है, जैसे number of picture in a group how much 7 multiply number of group is how much 5, so 7 five are how much 35। तो बच्चे को इस तरह से इस इक्वेशन को लिखना है, सॉल्व करना है। Next question, if you have 35 bananas, you gave 5 bananas to your brother and 6 to your sister, then how many bananas you have left. तो यहाँ पे बोला गया अगर आपके पास 35 बनानास हैं जिसमें से आपने 5 बनानास अपने ब्रदर को दे दिया, तो यहाँ पे इक्वेशन बहुत सिंपल है, 35 माइनस 5, क्योंकि आपने पहले अपने ब्रदर को दिया तो कितना हो गया 30। उसके बाद थर्टी, थर्टी बनानास में से आपने 6 अपनी सिस्टर को दे दिया, तो 30 माइनस 6 कर देते हैं तो कितना हो गया 24। तो आपके पास कितना बच गया 24। सो आंसर is 24 बनाना। तो इस तरह से बेसिक वर्ड प्रॉब्लम्स आप बच्चों को दे सकते हैं। इस तरह से आप इजीली बच्चों को Mental Math के रिलेटेड कई सारे क्वेश्चन, बेसिक क्वेश्चन दे सकते हैं और इजीली उन्हें Mental Math से रिलेटेड प्रैक्टिस करवा सकते हैं। इस तरह की बेसिक वर्कशीट्स बना के आप इस समर वेकेशन बच्चों की प्रैक्टिस करवा सकते हैं। अभी तक आपने जो भी पढ़ाया आप इस तरह की वर्कशीट बना के उन्हें दे सकते हैं और ईजिली उन्हें घर पे प्रैक्टिस करवा सकते हैं। I hope कि आपको ये सारी वर्कशीट हेल्पफुल रही होंगी। अगर आपको बच्चे के लिए ये सारी वर्कशीट हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें। चैनल पे अगर आप न्यू हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आपसे मिलती हूँ अपनी अगली वर्कशीट के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.